तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट कंपनीज़ के बारे में, और ये जितनी भी कंपनीज़ हैं, जितने भी ये बिजनेसेस हैं, लॉन्ग टर्म ग्रोथ स्टोरी यहाँ पर इंटैक्ट नज़र आती है। तो इन सभी के अभी जस्ट क्वार्टर फोर के नंबर्स अनाउंस हुए हैं। तो इस वीडियो में हम अर्निंग एनालिसिस करने वाले हैं। साथ ही साथ इंपॉर्टेंट ये है कि आगे की क्या रणनीति होनी चाहिए, टेक्निकल चार्ट पे क्या लेवल्स हैं, एज ए रिटेल निवेशक हमको क्या करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है इसमें से कई स्टॉक्स आपके पोर्टफोलियो में हों, क्योंकि लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो स्टॉक्स भी आप इनको कंसिडर कर सकते हैं। तो वीडियो को बिना स्किप करे पूरा ज़रूर देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स भी आपके साथ यहाँ पर मैं शेयर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे HDFC Life के बारे में। इसके क्यू फोर के नंबर्स अनाउंस हो चुके हैं। हालांकि स्टॉक में नंबर्स अनाउंस होने के बाद गिरावट है, I think ढाई परसेंट के आसपास, लेकिन डेफिनेटली नंबर्स और हर मेट्रिक पे यहाँ पर कंपनी ने अच्छा परफॉर्म किया है। रेवेन्यू एंड स्केल फ्रंट की बात की जाए तो कंपनी लगातार अपना मार्केट शेयर यहाँ पर गेन कर रही है। इंडिविजुअल डब्ल्यू आर पी यानी कि वेटेड रिसीव्ड प्रीमियम में लगातार यहाँ पर मार्केट शेयर गेन कर रहा है HDFC Life. अभी मार्केट शेयर की एक डिफरेंट स्लाइड है, उसको हम देखेंगे, यहाँ पर हमको समझ आएगा कि किस प्रकार प्राइवेट लाइफ इंश्योरेंस ग्रो कर रहे हैं। एयूएम ग्रोथ की बात की जाए तो देखिए लास्ट ईयर के मुकाबले इस साल काफ़ी अच्छी ग्रोथ है, अराउंड 17% यहाँ पर एयूएम ग्रोथ नज़र आ रही है। प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें एंड कॉस्ट मैट्रिक पे बात करें तो मार्जिन जो है नए बिजनेस का वो यहाँ पर लगातार ग्रो हो रहा है। वैल्यू ऑफ न्यू बिजनेस, तो ये एक इंपॉर्टेंट मैट्रिक है, यहाँ पर कंपनी लगातार ग्रो कर रही है quarter on quarter, year on year. जो न्यू बिजनेस है वहाँ पर ये वैल्यू यहाँ पर लगातार हमको ग्रो होती हुई देखने को मिल रही है। प्रॉफिटेबिलिटी ऑलमोस्ट यहाँ पर फ्लैट नज़र आ रही है, लेकिन अदर मैट्रिक्स पे जो नया बिजनेस कंपनी एक्वायर कर रही है वो यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो हो रहा है। थर्टीन्थ मंथ परसिस्टेंसी की बात की जाए तो 87% के आसपास है, विच इज़ रियली गुड, यानी कि जो पॉलिसी होल्डर है तेरहवें महीने में, यानी कि जो सेकंड ईयर में वो कदम रख रहे हैं तो कितना रिन्यू करा रहे हैं, तो 87% यहाँ पर रिन्यूअल प्रीमियम आ रहा है, जो कि अच्छी बात है। सॉल्वेंसी रेशियो 200% के आसपास है, गजब। यहाँ पर सारी मैट्रिक पे अच्छा परफॉर्म किया है। डिविडेंड करीब करीब 2% के आसपास, सॉरी दो रुपये के आसपास यहाँ पर पर शेयर जो है अनाउंस कर दिया है। अब यहाँ पर मार्केट शेयर की बात करते हैं तो देखिए किस तरीके से प्राइवेट प्लेयर्स और एलआईसी में यहाँ पर कंपैरिजन किया गया है। इंडिविजुअल डब्ल्यूआरपी मैट्रिक पे यहाँ पर हम देख रहे हैं, डब्ल्यूआरपी यानी कि वेटेड रिसीव्ड प्रीमियम। तो बेसिकली अगर मैं सिंपल भाषा में बताऊँ तो जो प्रीमियम का अमाउंट है पॉलिसी होल्डर से कितना ये रिसीव कर रहे हैं एक स्पेसिफिक पीरियड के दौरान, उसी को डब्ल्यूआरपी कहते हैं। तो बहुत ही सिंपल भाषा में बताया, हालांकि इसको थोड़ा और, अ, थोड़ा और डेप्थ में समझ सकते हैं, लेकिन अब बिल्कुल लेमन टर्म्स में बात करें तो amount of premium received from a policy holder during a specific period, उसी को यहाँ पर डब्ल्यूआरपी कहा जाता है। तो देखिए लाइफ इंश्योरेंस स्पेस में एलआईसी सबसे बड़ा प्लेयर हम सभी को पता है, लेकिन एफ वाई फोर्टीन से लेकर एफ वाई ट्वेंटी थ्री तक का जो ट्रेंड है उसमें आपको साफ पता चलेगा कि किस तरीके से देखिए प्राइवेट प्लेयर्स यहाँ पर ग्रो कर रहे हैं। बहुत फास्ट ग्रोथ यहाँ पर प्राइवेट प्लेयर्स की आ रही है और इंडिविजुअल वेटेड रिसीव्ड प्रीमियम में एलआईसी ज़रूर ग्रो कर रहा है, लेकिन बहुत ही स्लो ग्रोथ है, कछुए की ग्रोथ है, और यहाँ पर प्राइवेट प्लेयर्स की रैबिट की ग्रोथ यहाँ पर नज़र आ रही है। बाकी दूसरे जो प्रोडक्ट्स हैं या फिर दूसरे बिजनेस सेगमेंट्स में बात करें तो वहाँ पर ओवरऑल प्राइवेट प्लेयर लगातार मार्केट शेयर यहाँ पर गेन कर रहे हैं। इसीलिए डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जाए तो HDFC Life हो गया या फिर जो आई सी आई सी आई प्रू हो गया या फिर प्राइवेट प्लेयर्स है, मुझे लगता है यहाँ पर अच्छा ग्रो करेंगे आने वाले कई सालों तक। यहाँ पर इन नए ये जो इंश्योरेंस लाइफ इंश्योरेंस का बिजनेस है वहाँ पर प्राइवेट प्लेयर्स हमको ग्रो करते हुए देखने को मिलेंगे। एक रिपोर्ट के अनुसार अगर बात की जाए तो देखिए जो इंडियन इंश्योरेंस मार्केट है, स्विस आर ई इंस्टीट्यूट की तरफ से रिपोर्ट यहाँ पर पेश की गई अभी जनवरी के आसपास, उसमें इंडिया का जो इंश्योरेंस मार्केट है वो ज़बरदस्त ग्रो करता हुआ हमको नज़र आएगा अगले दस साल में। देखिए दो हज़ार बत्तीस तक यहाँ पर फोरकास्ट है कि जो इंडिया का इंश्योरेंस मार्केट है it will be one of the fastest growing insurance markets in the world. तो यहाँ पर लॉन्ग टर्म की बात कर रहे हैं, डेफिनेटली टेक्निकल चार्ट पे आपको वो दिखेगा नहीं, लेकिन मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ लॉन्ग टर्म की। वेल्थ क्रिएशन देखिए लॉन्ग टर्म में होती है, यहाँ पर एक मैराथन है, इन्वेस्टमेंट कोई यहाँ पर स्प्रिंट नहीं है, तो हमको लॉन्ग टर्म यहाँ पर वेट करना पड़ता है, तभी हमारा यहाँ पर पैसा ग्रो करता है, वेल्थ हमारी ग्रो करती है। तो HDFC Life इसी प्रकार का एक बिजनेस है जहाँ पर लॉन्ग टर्म में पैसा बनता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पर इस लेवल्स पे एक अच्छी खासी डिमांड जोन है, तो यहाँ पर मेरे ख्याल से आप इसको और एक्यूमुलेट कर सकते हैं। एलोकेशन का ज़रूर ध्यान रखना है, इसका मतलब ये नहीं है कि आपने जो है अनाप शनाप एलोकेशन एक ही बिजनेस में कर दिया, बिल्कुल डाइवर्सिफाइड और वेल एलोकेटेड पोर्टफोलियो हमारा होना चाहिए। तो HDFC Life core portfolio stock है, इसको करंट मार्केट प्राइस पे ऐड किया जा सकता है, डिमांड जोन पे ये स्टॉक देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करेंगे Syngene की। Syngene को भी मैं काफ़ी कवर करता हूँ और आप सभी को पता है कि ये भी मेरा पोर्टफोलियो स्टॉक है। तो Syngene के नंबर्स देखिए क्या ज़बरदस्त हमको आते हुए देखने को मिले। Year on year growth, revenue growth thirty percent से ज़्यादा है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट थर्टी टू परसेंट से ग्रो हुआ है, मार्जिन यहाँ पर थर्टी परसेंट, थर्टी टू परसेंट से लगातार यहाँ पर मेंटेन कर रहे हैं Syngene. पैट ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी अच्छे नंबर हैं, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी अच्छे नंबर यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। तो Syngene की बात की जाए तो देखिए यहाँ पर ग्रोथ नज़र आ रही है डेफिनेटली, और स्टॉक में भी आज हमको वो पॉजिटिव अपमूव देखने को मिला है। और Syngene देखिए क्रैम्स बिजनेस में है डेफिनेटली। अब यहाँ पर जो ग्रोथ आ रही है मुझे लग रहा है कि जो जोएटिस, जोएटिस के साथ जो यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट हुआ था दस साल का, वो यहाँ पर किक इन होता हुआ नजर आया है। सप्लाई आई थिंक यहाँ से शुरू हो चुकी है, दस साल का ये कॉन्ट्रैक्ट था। तो मैन्युफैक्चरिंग जो यहाँ पर इनका सेगमेंट है वो यहाँ पर पिकअप करता हुआ नजर आएगा। तो Syngene मुझे लगता है एक लॉन्ग टर्म स्टोरी है, क्रैम्स यहाँ पर एक लॉन्ग टर्म स्टोरी है इंडियन स्पेस में, जहाँ पर यहाँ पर आउटसोर्स कर रहे हैं बड़ी बड़ी कंपनी, जोएटिस हो गया या फिर दूसरी जो कंपनीज हैं सब यहाँ पर आउटसोर्स कर रहे हैं। तो Syngene एक डेफिनेटली बहुत बढ़िया बिजनेस है, तो Syngene को आप डेफिनेटली पोर्टफोलियो स्टॉक कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन वैल्यूएशन अभी भी यहाँ पर प्रीमियम इसको मिल रहे हैं क्योंकि यहाँ पर एक long term revenue growth, profitability growth नज़र आती है। तो एक बार इसको क्रॉस करने दीजिए। देखिए ये वाला लेवल जो है इसका सिक्स सेवेंटी एट का या सिक्स एट्टी के आसपास का लेवल जो है एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस है, यहाँ पर काफ़ी रेजिस्टेंस स्टॉक लेता है, तो इसको क्रॉस करने दीजिए तब इसमें आप बाय कर सकते हैं। अदरवाइज स्टेज टू कंसोलिडेशन है, आप देखिए ये वाला कंसोलिडेशन था, इसका ब्रेकआउट हुआ, अच्छी तेजी आई। अब ये ऊपर की साइड कंसोलिडेशन हो रहा है, इसका ब्रेकआउट होगा तो फिर एक अच्छी तेजी आएगी यहाँ पर, फिर एक यहाँ पर कंसोलिडेशन होगा। तो इस तरीके से मुझे लग रहा है स्टॉक चलेगा, धीरे धीरे चलेगा। यहाँ पर डेफिनेटली अच्छी ग्रोथ है, तो यहाँ पर भी एक लॉन्ग टर्म कंपाउंडिंग होती हुई नज़र आ सकती है Syngene में, ऐसा मेरा मानना है। आपका क्या ओपिनियन है ज़रूर कमेंट बॉक्स में ज़रूर शो यहाँ पर आ, शेयर कीजिएगा। बात करते हैं kpit की। एक बार फिर से देखिए kpit ने सभी को यहाँ पर चौंका दिया है। एक बार फिर से यहाँ पर गजब के नंबर आए हैं, गजब की ग्रोथ आई है। Revenue front, EBITDA front, margin front, बात करते हैं पैट फ्रंट पे तो वाई ओ वाई भी अच्छी ग्रोथ है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी अच्छी ग्रोथ है। यहाँ पर मैं सोच रहा था कि यार क्वार्टर ऑन क्वार्टर यहाँ पर ग्रोथ बहुत मिनिमलिस्टिक रहेगी, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ भी यहाँ पर अगर दस परसेंट के आसपास आ रही है तो वो भी बहुत अच्छी है। तो मतलब KPIT is again जो है बेंचमार्क सेट कर रहा है, यहाँ पर गजब की ग्रोथ आ रही है। तो यहाँ पर अगेन स्टॉक में भी उसी प्रकार का हमको एक अपमूव देखने को मिल रहा है। आज के दिन आप देखिएगा तो अगेन फिर से यहाँ पर आई थिंक दो चार परसेंट के आसपास की तेज़ी हमको देखने को मिल रही है और स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है ऊपर की साइड। जब यहाँ पर एक ब्रेकआउट आएगा इस लेवल का, करीब नाइन फोर्टी सिक्स और नाइन फिफ्टी के आसपास का ये जो रेजिस्टेंस है, इसका ब्रेकआउट आने के बाद फिर से स्टॉक अपनी ऊपर की चाल यहाँ पर पकड़ सकता है। तो स्टॉक काफ़ी महंगा हो चुका है, वैल्यूएशन डेफिनेटली यहाँ पर महंगे हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म मुझे लगता है E R N D space यहाँ पर काफ़ी अच्छा करेगा, जहाँ पर LTTS भी आता है, उसके भी रिजल्ट आए हैं, उसको भी मैं अभी थोड़ी देर में कवर करूँगा। लेकिन kpit को अगर आप बाय करना चाहते हैं तो मुझे लगता है यहाँ पर बहुत ज़्यादा लोकेशन आपको नहीं देना है, क्योंकि रनअप काफ़ी हो चुका है। यहाँ पर कभी भी हमको प्रॉफिट बुकिंग आती हुई देखने को मिल सकती है, कभी भी यहाँ पर एक करेक्शन फेज़ या फिर कंसोलिडेशन फेज़ शुरू होता हुआ देखने को मिल सकता है। उसके पीछे एक और रीज़न है कि यहाँ पर अगर आप देखें पिछले कुछ समय से लगातार जो प्रमोटर्स हैं, मैनेजमेंट हैं या फिर कंपनी के जो एम्प्लॉयज़ हैं, लगातार डिस्पोज करते हुए नज़र आ रहे हैं अपने स्टेक। आप देखिए जो ट्रस्ट है वो डिस्पोज कर रहा है और बड़ी-बड़ी क्वांटिटीज यहाँ पर डिस्पोज की जा रही है। डेजिग्नेटेड पर्सन्स जो हैं, एम्प्लॉ-, एम्प्लॉयज़ के इमीडिएट रिलेटिव जो हैं, या फिर मैं अगर प्रमोटर्स की बात करूँ तो मार्च में प्रमोटर्स ने भी काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पर डिस्पोजल किया है। तो ये भी थोड़ा हमको ध्यान रखना है। तो kpit की बात की जाए तो kpit कंपनी अच्छी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा हो चुके हैं। तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा भी यहाँ पर हमको वेट एंड वॉच करना चाहिए, बहुत ज़्यादा अग्रेसिव यहाँ पर नहीं होना है। वैल्यूएशन रिस्क रिवॉर्ड रेशियो यहाँ पर बिल्कुल फेवरेबल नहीं है, प्रमोटर्स अपना माल बेच रहे हैं, तो वो चीज़ हमको ध्यान रखनी है। बाकी अगर आप बाय करना चाहते हैं तो अपने डिसीज़न यहाँ पर आप ले सकते हैं। मेरा अभी स्टैंड यही है कि थोड़ा इसको अभी अवॉइड करें तो ही बेहतर है। हालांकि यहाँ से ऐसा नहीं कि भाग नहीं सकता, और भी भाग सकता है, लेकिन जो मेरा ओपिनियन है वो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। हो सकता है मैं गलत हूँ तो वो भी मैं यहाँ पर ज़रूर एक्सेप्ट करूँगा। अब बात करते हैं यहाँ पर LTTS की। LTTS के नंबर भी आ चुके हैं।
तो LTTS के जो नंबर हैं वो भी काफ़ी अच्छे आए हैं। E R N D space ने काफ़ी यहाँ पर जो है सरप्राइज़ दिया है कि Y O Y growth twenty percent के आसपास हमको आती हुई देखने को मिल रही है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी यहाँ पर पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिल रही है, जो कि अच्छी बात है। तो यहाँ पर LTTS ने भी अच्छा ग्रो किया और आज टेक्निकली बात करें तो टेक्निकली भी एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स हमको आता हुआ देखने को मिला है स्टॉक में। अगर हम देखें डेली चार्ट पे तो स्टॉक में देखिए करीब आठ परसेंट के आसपास की शानदार तेज़ी है। तो नंबर्स यहाँ पर डेफिनेटली अच्छे हैं। और अगर आप बाय, अभी थोड़े दिन पहले मैंने LTTS बाय किया है, मैंने आपको बताया भी था, आई थिंक मैंने जब वीडियो अभी थोड़े दिन पहले बनाया था तो यहाँ पर मैंने बताया था कि मैंने यहाँ पर LTTS को बाय किया है। अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता होगा। तो LTTS देखिए लॉन्ग टर्म का बिजनेस है, यहाँ पर कोई, अ, जो है प्रॉब्लम यहाँ पर नज़र नहीं आती। LTTS जो है E R N D space में एक unique E R N D play है और ज़बरदस्त यहाँ पर, अ, जो है गज़ब का एक मौका मुझे नज़र आ रहा है long term point of view से बात की जाए तो। तो यहाँ पर आप बाय कर सकते हैं अगर स्टॉक करेक्ट होता है और वापस एक बार तीन हज़ार के लेवल पे आता है तो और इसको बाय किया जा सकता है। एलोकेशन का आपको ध्यान रखना है। E R N D space में यूनिक कंपनी है और लॉन्ग टर्म स्टोरी यहाँ पर इंटैक्ट नज़र आती है, क्योंकि यहाँ पर डिजिटल फ्रंट पे बात की जाए या फिर रिसर्च एंड डेवलपमेंट फ्रंट पे बात की जाए तो LTTS के पास जो एक्सपर्टीज़ हैं वो काफ़ी अच्छी यहाँ पर नज़र आती है। जो यहाँ पर एक स्केल है, जो यहाँ पर आ-, आप कह सकते हैं कि जो रिलेशनशिप है कस्टमर्स के साथ, जो बड़े-बड़े यहाँ पर, अ, कंपनीज़ हैं उनके साथ यहाँ पर जो इनका लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छा नज़र आता है। बाकी मैनेजमेंट की बात की जाए, लार्सन एंड टुब्रो ग्रुप की बात की जाए तो हम सभी को पता है कितना ज़बरदस्त यहाँ पर एक ब्रांड है। तो LTTS को भी बाय कर सकते हैं। अभी तो काफ़ी तेज़ी हो चुकी है, लेकिन थोड़ा सा रिट्रेसमेंट का वेट करके यहाँ पर बाय कर सक-, कर सकते हैं। बाकी Coforge के भी नंबर आ चुके हैं। Coforge की बात की जाए तो Coforge के भी यहाँ पर ग्रोथ अच्छी नज़र आ रही है, टॉप लाइन में भी, एबिटा फ्रंट पे भी। मार्जिन ज़रूर यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर डिक्लाइन हुए हैं, लेकिन और फ्रंट पे यहाँ पर ईयर ऑन ईयर नंबर भी अच्छे हैं, क्वार्टर ऑन क्वार्टर नंबर भी अच्छे हैं। पैट में ज़रूर आपको थोड़ा यहाँ पर डिक्लाइन देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पर एक बेसिकली वन ऑफ एक्सपेंस था जो यहाँ पर इ-, इनको दिखाना पड़ा, अदरवाइज़ यहाँ पर पैट में भी ग्रोथ देखने को मिल रही है। अब इस पे क्या किया जाए भैया, इसमें क्या किया जाए वो भी डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले देखिए एक अपडेट देना चाहूँगा कि Coforge का वन बिलियन रेवेन्यू यहाँ पर माइलस्टोन क्रॉस हो चुका है और इसी खुशी में यहाँ पर जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं Coforge के उन सभी को एप्पल आईपैड गिफ्ट कर रही है कंपनी। तो डेफिनेटली शेयर होल्डर्स के लिए पता नहीं, लेकिन एम्प्लॉयज़ के लिए तो एक डेफिनेटली बिग न्यूज़ है। एप्पल का आईपैड यहाँ पर उनको गिफ्ट किया जा रहा है, इस माइलस्टोन को सेलिब्रेट करने के लिए एम्प्लॉयज़ को यहाँ पर दिया जा रहा है। डिविडेंड की बात करें, उन्नीस रुपये पर शेयर का यहाँ पर डिविडेंड दिया है। डी-, अगर, अ, डील ऑर्डर बुक की बात की जाए तो ऑर्डर बुक यहाँ पर twenty one percent, twenty point seven percent के आसपास ग्रो हो रही है, तो काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पर देखिए जो अट्रिशन है वो भी ज़बरदस्त यहाँ पर, मतलब इंडस्ट्री।
का अट्रिशन काफ़ी हाई है, लेकिन इस कंपनी का अट्रिशन 14.1% के आसपास है। तो मतलब इंडस्ट्री लोवेस्ट अट्रिशन पे ये कंपनी काम कर रही है। तो भैया अगर आईपैड, आईपैड अगर ऐसे गिफ्ट करेंगे तो कौन ही छोड़ के जाएगा। तो ये भी अच्छी बात है कि अट्रिशन यहाँ पर कम है, तो कंपनी के यहाँ पर नंबर्स अच्छे हैं। आगे के जो ऑर्डर बुक है वो काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है। ओवरऑल काफ़ी फ्रंट पे यहाँ पर कंपनी अच्छी नज़र आती है। लेकिन करना क्या है, तो मेरे ख्याल से Coforge में भी आप बाइंग कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा अग्रेसिव यहाँ पर भी नहीं होना है। उसके पीछे रीज़न मैं आपको दूंगा अभी। तो सबसे पहले टेक्निकली बात की जाए तो स्टॉक में आज के दिन तेज़ी है, एक अच्छे खासे डिमांड जोन के आसपास, बाइंग जोन के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पर थोड़ी बहुत पोजीशन आप क्रिएट कर सकते हैं फॉर द लॉन्ग टर्म। यहाँ पर मैं नहीं कह रहा कि आपको एक साल का नज़रिया रखना, नहीं, यहाँ पर आपको एटलीस्ट 3 से 5 साल का नज़रिया रखना है और करंट मार्केट प्राइस से स्टैगर्ड लेवल, स्टैगर्ड मैनर में बाइंग करनी है। अगर स्टॉक 3200 के आसपास आता है, 3300 के आसपास आता है, तो मेरे ख्याल से एक बढ़िया बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी। तो लेट्स ये आएगा या नहीं, लेकिन इस लेवल पे भी धीरे-धीरे इसको बाय किया जा सकता है। लेकिन अग्रेसिव क्यों नहीं होना और बहुत ज़्यादा लोकेशन क्यों नहीं देना Coforge में, ये मेरा ओपिनियन है, मैं वो शेयर कर रहा हूँ। तो सबसे पहले बात की जाए तो Coforge के साथ अभी एक जो चीज़ है वो यहाँ पर नज़र आती है कि देखिए अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो प्रमोटर 70% थे जून 20 में और मार्च 23 में 30% रह चुके हैं। तो प्रमोटर्स का यहाँ पर स्टेक लगातार कम हो रहा है। जी हाँ, तो लगातार मतलब बहुत ज़्यादा कम हो चुका है और 30% स्टेक मतलब कि यहाँ पर स्किन इन द गेम नज़र नहीं आ रही। हालांकि जो एक पॉइंट ये भी है, कॉन्ट्रा जो स्टेटमेंट ये भी है कि भाई जो प्रमोटर्स माल बेच रहे हैं वो इंस्टीट्यूशंस खरीद रहे हैं, लेकिन यहाँ पर मेरा कहना है कि जब स्किन इन द गेम नहीं है ना तो थोड़ा सा वो रिस्की हो जाता है मामला। तो और वैल्यूएशन भी बहुत ज़्यादा है इसके, 33 के पी पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। अगर हिस्टोरिकल वैल्यूएशन देखें तो वो करीब करीब यहाँ पर 10 के आसपास नज़र आती है। तो ये दो चीज़ें, एक तो प्रमोटर्स अपना स्टेक लगातार कम कर रहे हैं, दूसरा पी यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा हाई है, हिस्टोरिकल पी यहाँ पर बहुत कम है, लेकिन इसका जो अभी का पी है वो मतलब बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर आप देखिए कि हालांकि डी I S और एफ I S लगातार यहाँ पर बाय कर रहे हैं, लेकिन प्रमोटर्स अपना स्टेक लगातार बेच रहे हैं, जो कि एक मेरे हिसाब से नेगेटिव है। बाकी आपका क्या थॉट प्रोसेस है इस चीज़ को लेकर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा लोकेशन Coforge में आपको नहीं देना है। बाकी जो कंपनीज है जैसे परसिस्टेंट अच्छी नज़र आती है इस स्पेस में, मुझे मैस्टेक अच्छा नज़र आता है, LTTS अच्छा नज़र आता है, ठीक है, हैप्पीएस्ट माइंड अच्छा नज़र आता है, लेकिन हैप्पीएस्ट माइंड में भी वैल्यूएशन अभी काफ़ी ज़्यादा है। और, और भी हैं बाकी टीयर 1 तो है ही, इन्फोसिस है, TCS है, HCL टेक है, LTI है, ये कंपनीज तो हैं ही। तो Coforge में देखिए हो सकता है मैं Coforge में गलत हूँ, Coforge क्योंकि बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छा है, डील विन्स काफ़ी ज़बरदस्त है, एट्रिशन लेवल काफ़ी लो है इस कंपनी के और जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छी है। लेकिन जो दो मैट्रिक मैंने आपको बताई उस मैट्रिक पे आपका क्या थॉट प्रोसेस है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी bajaj finance के भी नंबर आ चुके हैं। Bajaj finance अगेन एज ऑलवेज फिर से एक बार वही नंबर्स यहाँ पर पेश किए हैं। गजब की ग्रोथ यहाँ पर देखिए ईयर ऑन ईयर बेसिस पे आपको देखने को मिलेगी। नेट इंटरेस्ट इनकम में अट्ठाईस परसेंट की ग्रोथ है, प्रोविजन पैट में यहाँ पर थर्टी वन परसेंट की ग्रोथ है, एयूएम ग्रोथ ट्वेंटी नाइन परसेंट के आसपास नज़र आ रही है। और जो मैनेजमेंट गाइड करता है, जो कॉरिडोर देता है, वो twenty five to twenty seven percent का देता है। एयूएम ग्रोथ का ट्वेंटी नाइन परसेंट की ग्रोथ है। तो अगेन हर मैट्रिक पे यहाँ पर बीट किया है और bajaj finance यहाँ पर आज के दिन हमको तेज भी देखने को मिल रहा है। और अगेन फिर से देखिए एनबीएफसी स्पेस में है bajaj finance, लेकिन हमेशा से यहाँ पर जो इसके अंडर राइटिंग रही है वो काफ़ी अमेजिंग रही है और जो एनपीए हैं वो लगातार हमको कम होते हुए देखने को मिल रहे हैं। बाकी टेक्निकली बात की जाए तो टेक्निकली अभी कुछ दिन पहले हमने बात की थी कि यहाँ पर twenty day two hundred day moving average पे स्टॉक आ चुका है, यहाँ पर हमको बाय करना है और थोड़ा वहाँ से ऊपर जा चुका है। आज के दिन एक बार फिर से हमको तेज़ी देखने को मिल रही है। आज देखते हैं एक बार कितनी तेज़ी है, तो करीब दो ढाई परसेंट के आसपास की तेज़ी है। लेकिन लॉन्ग टर्म वाले इसको अभी भी बाय कर सकते हैं, क्योंकि मुझे लगता है देखिए अगर मैनेजमेंट ट्वेंटी परसेंट ग्रोथ गाइडेंस कर रहा है आगे आने वाले सालों की, तो मुझे लगता है बिजनेस ग्रो हो सकता है। हालांकि अभी बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं है, क्योंकि यार पचास हज़ार करोड़ का जब इसका मार्केट कैप था, जब ये फोर्टी थर्टी फोर्टी परसेंट पे ग्रो कर रही थी, तो अभी बहुत ज़्यादा मार्केट कैप है इसका। कितना मार्केट कैप है इसका? आ, जो है आई थिंक दो, आई थिंक यहाँ पर लेट मी चेक कितना है, मतलब तीन लाख चौहत्तर हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। तो इस मार्केट कैप पे थर्टी फोर्टी परसेंट ग्रोथ नहीं आएगी, लेकिन मुझे लगता है पंद्रह से अट्ठारह परसेंट ग्रोथ यहाँ पर आराम से जो है bajaj finance में आ सकती है और इनफैक्ट ट्वेंटी परसेंट भी आ सकती है। तो हमको यहाँ पर इस बिज़नेस को लॉन्ग टर्म के लिए रखना है, बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी है, एक अपनी कंजर्वेटिव अपना एक्सपेक्टेशन रखना है। और bajaj finance मुझे लगता है यहाँ पर निराश नहीं करेगा। लॉन्ग टर्म में ये अपना ऑल टाइम हाई ब्रेक करने के बाद आठ दस हज़ार स्टॉक के लेवल्स भी यहाँ पर हमको देखने को मिल सकते हैं। तो इस स्टॉक को आपको core portfolio स्टॉक में जो है कंसिडरेशन अपना इसको देना है। बाकी bajaj finance में अगर आपको ऐसा लगता है कि यार ग्रोथ नहीं आएगी तो आप उस हिसाब से अपना लोकेशन दूसरे स्टॉक्स में भी कर सकते हैं। तो आपका क्या ओपिनियन है bajaj finance को लेकर, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं तो ऑप्टिमिस्टिक हूँ इसमें पंद्रह से बीस परसेंट जो है इस विंडो की ग्रोथ के लिए। आपका क्या ओपिनियन है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये हैं दोस्तों स्टॉक्स और उनके रिगार्डिंग एनालिसिस। आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, आपका ओपिनियन कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा और अच्छा लगा वीडियो लाइक करके ज़रूर जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.